और guys finally बकरे की new video आ चुकिया, real video आ चुकिया और guys मैंने बकरे के मालिक से direct बात करिया, interview लिया है, अगर guys आप भी देखना चाते हो, सुनना चाते हो, बकरे की real सचाई जाना चाते हो, तो guys वीडियो को पूरा देखना, कहीं भी skip मत करना, और guys आप देख सकते हो बकरे को किस त बकरे के मालिक का interview दिखाने से पहले वो वीडियो दिखा दू, जिसके अंदर बकरा अपने मालिक के गले में गला डालकर इस कदर रोता है, फूट-फूट के रोता है, जैसे कि कोई इंसान रोता है, पहले guys वो वीडियो तो, और guys देखिए अपनी वीडियो कितना प्यारा बकरा है, और अपने मालिक के गले में गला डाला, और ऐसा रोने लगा, जैसे कि कोई इंसान रोता है, guys जब मैंने ये वीडियो को पहली मरतबा देखा, तो guys सच बताओ, मेरी आँखे नम हो गई, और जिन भी लोगों ने ये वीडियो पहली बार देखी, मेरे family members के लोगो ये पहली मरतबा इस वीडियो को देखा, तो सभी लोग रोने लग गए, रोने किसली लगे, guys कभी भी बकरे को रोता हुआ, फूट फूट के इंसानों की तरह नहीं देखा, इंसान को देखा होगा, आपने किसी बच्चे को देखा होगा, बकरे के लिए रोते होगा, लेक इन भारी भरकम बकरह है, और कितने हाइट का है, और कितनी लैंठ है, और कितने लाग का भी का है, देखो, guys, ये बकरह पाकिस्तान की क्रांची बकरह मंडी का ये बकरह है, और वहीं इस सेल आउट हुआ है, ये तकRीमां साड़े 5 लाख रुपेगा, असपास सेल आउट अब गाईज मैं आपको वो रिजन बता दू कि बकरे के मालिक ने किस रिजन की वज़ा से इस बकरे को सेल आउट किया सबसे बड़ा रिजन इसका हैवी वेड था क्योंकि अगर गाईज इसको एक साल और रोक लिए जाता नेक्स्ट इड के लिए तो इसका वज़न जादा बढ़ जाता जिस वज़से ये सर्वाइव रही कर पाता इसलिए गाईज इसके मालिक ने ये मुनासिब समझा कि इसी को इसी बकराईद में इसको सेल आउट कर दिया जाए लेकिन बकरे की महबबत देखके सभी के आँखों में आसू आ गई और बकरे का मालिक भी रोने लगा और बकरे का मालिक ने बोला कि मैंने अपने दिल पे पत्थर बांद के इस बकरे को सेल आउट किया लेकिन मुझे ऐसा पता नहीं तकि ये बकरा मुझसे इतनी मुहबबत करता है खैर आपने वीडियो को देखा वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर आप चैनल पे नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन को ओल बेस लैड करना इससे क्या होगा आपको नहीं नहीं वीडियो की नोटिफिकरिशन आपको सबसे पहले मिलते रहेगी तब चली गाइज वीडियो को यहीं एंड करूँगा गुडबाई